हेलो प्यारे बच्चों, हमारे चैनल learning is fun में आपका स्वागत है। आज हम इंग्लिश रीडर क्लास वन का चैप्टर नंबर थ्री पढ़ेंगे। A funny funny zoo. ये है बहुत फनी फनी चैप्टर है और इसके बाद हम इसके क्वेश्चन आंसर्स भी करेंगे। अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चलो जल्दी जल्दी उसे सब्सक्राइब करो। वेरी गुड। चलो चैप्टर रीड करते हैं। सबसे पहले इस पिक्चर को देखिए। देखिए इस पिक्चर में ये एक गर्ल खड़ी है। इस गर्ल का नाम है नेहा। और ये देखो यहाँ पे वाटर के अंदर लायन है और ये पिग है एंड ये देखिए ये पैरेट है और ये एक बॉय है। यहाँ पे एक बेयर भी है और ये एक फिश है। ये देखिए पीछे एक गोट भी बैठा हुआ है। चलिए अब चैप्टर को रीड करते हैं। Neha is in the zoo. Neha zoo के अंदर है। ओह डियर सेज नेहा। नेहा ने क्या कहा? ओ डियर। ओ डियर जब कहते हैं जब हम किसी बात को देखकर हैरान होते हैं। The boy is on the tree. Boy जो है वो ट्री के ऊपर है। ये देखो बॉय ट्री के ऊपर बैठा हुआ है और उसके विंग्स भी हैं। अरे बॉय के तो विंग्स नहीं होते हैं इसमें तो, ये तो बहुत फनी फनी लग रहा है। The bear is on the bicycle. और बेयर जो है वो बाइसिकल चला रहा है। ये देखो, अरे कितना फनी है ये तो। The girl is on the bird. Girl जो है वो बर्ड के ऊपर है। ये देखिए इसमें पिक्चर में दिख रहा है ना, गर्ल जो है वो बर्ड के ऊपर बैठी हुई है। चलो आगे पढ़ते हैं इसको। The pig is in the car. Pig जो है वो कार चला रहा है। अरे कोई पिग कार थोड़ी चलाता है, ये तो बहुत फनी है। चलो, the goat is on the stool. और गोट कहाँ पे है? देखो आपको पिक्चर में गोट दिख रहा है। ये देखो ये बैठा है गोट। गोट स्टूल के ऊपर बैठा है। The lion is in the water. और लायन कहाँ पे है? लायन वाटर में है। अरे वाटर में तो फिश होता है, लायन तो केज में होता है। The fish is in the cage. अरे फिश केज के अंदर है। देखते हैं, अरे फिश केज के अंदर है। लायन जो है वाटर के अंदर है और फिश केज के अंदर है। ये तो उल्टा पुल्टा है सारा, कितना फनी है। Neha is happy to see the zoo. Neha ने जू को देखा और वो बहुत खुश हो रही है, हैप्पी हो रही है, क्योंकि जू बहुत फनी है, है ना। चलो इसके क्वेश्चन आंसर कर लेते हैं। Write the names of any four animals you find in the lesson. आपको कोई भी फोर एनिमल्स के नाम लिखने हैं जो आपको लेसन में दिखाई दिए हैं। यहाँ पे फोर एनिमल्स के लिखे हुए हैं, इसके अलावा भी एनिमल्स हैं, आप कोई भी नाम यहाँ लिख सकते हैं। यहाँ पे लिखा गया है bear, pig, lion and goat. आप इसके अलावा पैरेट भी लिख सकते हैं। इसके अलावा और भी एनिमल्स जो आपने देखे हैं लेसन में वो आप लिख सकते हैं आराम से। चलिए सेकंड क्वेश्चन कर लेते हैं। Read carefully the following sentences. ध्यान से नीचे वाले लिखे हुए सेंटेंसेस को पढ़ो and mark right for the correct statement. और करेक्ट स्टेटमेंट के लिए राइट का निशान लगाओ। राइट का निशान कैसा होता है? देखिए ऐसा होता है। And cross for the wrong statement. और जो रॉन्ग स्टेटमेंट है वो उस पर आपको क्रॉस लगाना है। ये देखिए ऐसा क्रॉस आपको रॉन्ग स्टेटमेंट पे लगाना है। चलिए अब सारे हम ये पढ़ लेते हैं। Neha is in the park. Neha कहाँ है? पार्क में। बताइए, आपने लेसन में पढ़ा था नेहा तो जू में है, तो यानी कि ये स्टेटमेंट रॉन्ग है, है ना। तो हम यहाँ पे रॉन्ग लिख देंगे। The boy is on the tree. Boy हमने कहाँ पे देखा था? बॉय ट्री पर ही था, यानी कि ये वाला स्टेटमेंट बिल्कुल ठीक है, तो इस पे हम राइट का निशान लगाएंगे। The pig is on the stool. Pig को हमने कहाँ देखा था? स्टूल पर? नहीं, पिग तो कार चला रहा था, स्टूल पे तो गोट बैठा था, है ना। तो इसका मतलब ये स्टेटमेंट रॉन्ग है। चलिए अगला देख लेते हैं। The goat is on the bicycle. Goat कहाँ पे था? आपने देखा था लेसन में, गोट बाइसिकल पे नहीं था, गोट तो स्टूल पे था, यानी कि ये स्टेटमेंट भी रॉन्ग है, है ना।
Neha is happy to see the zoo. Neha zoo को देख के बहुत खुश हो रही है। ये स्टेटमेंट राइट है कि रॉन्ग है? आपने लेसन में पढ़ा था, ये स्टेटमेंट बिल्कुल ठीक है। इसका मतलब हम इस पे राइट का निशान लगाएंगे। The bear is in the cage. Bear कहाँ पे था? बेयर तो केज में नहीं था, केज में तो फिश था। तो इसका मतलब ये स्टेटमेंट रॉन्ग है, बेयर केज में नहीं था। ठीक है, आपको ये लेसन कैसा लगा आप मुझे comment सेक्शन में ज़रूर बताना। ऐसे ही और वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। Okay, bye bye.